Hello dear students, welcome again to my YouTube channel. Dear students, आज की video RBSE board class twelfth चित्रकला के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। डियर स्टूडेंट्स, जैसे कि आप सबको पता है, आपकी बोर्ड परीक्षा मार्च महीने में शुरू होने जा रही है। उसी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए ये मॉडल पेपर की वीडियो लेके आया हूँ, जो कि आपकी वार्षिक परीक्षा में बहुत ज़्यादा मदद करने वाली है। स्टूडेंट्स, वीडियो देखने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप चैनल पर नए हो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही नई वीडियो प्राप्त करने के लिए इसी तरह की और वीडियोज जैसे ही मैं डालूँ वो आपको मिल जाए, उसके लिए पास में जो बेल आइकन है उसको भी आप प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज की जो वीडियो है मॉडल पेपर के रूप में उसको सोल्व करते हैं। आप भी कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए आपके कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं। तो पहला प्रश्न देखिए स्टूडेंट्स, आपका जो पहला प्रश्न है वो ऑब्जेक्टिव टाइप में है और इसको अपन सोल्व करते हैं, बहुविकल्पी रूप में है। Annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक के लेखक कौन है? Annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक के जो लेखक है स्टूडेंट वो है कर्नल जेम्स टोड। सही जवाब क्या होगा? कर्नल जेम्स टोड होगा। स्टूडेंट्स, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर लिखिएगा। अगला प्रश्न है, राजपूत पेंटिंग नामक पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? राजपूत पेंटिंग नामक पुस्तक के लेखक है वो है option number A, doctor Anand Kumar Swami. क्या है? राजपूत पेंटिंग नामक के लेखक है। अगला प्रश्न देखिए, तीन पुजारी ने किसका प्रसिद्ध चित्र है? तीन पुजारी ने किसका प्रसिद्ध चित्र है? स्टूडेंट्स, इसका सही जवाब बी होगा, यामिनी राय का तीन पुजारी ने प्रसिद्ध चित्र है। अगला देखिए, नंदलाल बसु का जन्म कहाँ हुआ? इसका सही जवाब होगा ए, हवेली खड़गपुर के अंदर नंदलाल बसु का जन्म हुआ। अगला देखिए, फूल बेचने वाली स्त्री नामक चित्र किस आधुनिक कलाकार द्वारा बनाया गया है? तो ये जो आधुनिक कलाकार है वो स्टूडेंट्स नारायण श्रीधर बेंद्रे द्वारा बनाया गया है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? स हो जाएगा। अगला स्टूडेंट्स देखिए, कांगड़ा की स्त्री नामक चित्र किस आधुनिक कलाकार द्वारा बनाया गया है? तो इसका सही जवाब स्टूडेंट्स डी हो जाएगा, भा, भावेश चंद्र सान्याल द्वारा बनाया गया है। अगला देखिए, सतीश गुजराल कौन है? सतीश गुजराल वास्तुकार है, चित्रकार है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ए। अगला आठवां प्रश्न, आधुनिक मूर्तिकार का जनक किसे कहा जाता है? तो आधुनिक मूर्तिकार का जो जनक है वो राम किंकर बेंज को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? राम किंकर बेंज को कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स, इस तरह से आपके आठ प्रश्न हुए, एक बटे चार, एक बटे चार नंबर के क्या ऑब्जेक्टिव टाइप में। अगला देखिए, अबुल फजल की पुस्तक का नाम लिखिए। अबुल फजल की पुस्तक का नाम आप सबको पता होगा, अकबरनामा। क्या नाम है? अकबर नामा अबुल फजल की पुस्तक का नाम है। अगला देखिए, दूसरा प्रश्न है, श्रीनाथ जी की प्रतिमा के पीछे बने चित्र किस नाम से जाना जाते हैं? श्रीनाथ जी की प्रतिमा के पीछे जो चित्र बने उसको पिछवाई कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पिछवाई कहा जाता है, पिछवाइयाँ कहा जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अगला प्रश्न देखिए, सभी किसे कहते हैं? सभी स्टूडेंट्स क्या होता है? हूबहू किसी शकल की चित्रकारी करना, यानी समान रूप, जैसा है वैसा का वैसा यानी चित्र बना देना, किसी शकल की सेम टू सेम चित्र बना देना सभी कहलाता है। तो क्या हो जाएगा? हूबहू किसी शकल की चित्रकारी करना क्या कहलाता है? सभी कहा जाता है। अगला देखिए, आनंद कुमार स्वामी का जन्म कब और कहाँ हुआ? आनंद कुमार स्वामी का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो स्टूडेंट्स, आनंद कुमार स्वामी का जन्म है 22 अगस्त 1877 को हुआ। कब हुआ? 22 आठ अठारह सौ सतहत्तर। और कहाँ हुआ? इसका जो जन्म है वो कोलंबो श्रीलंका में हुआ। कहाँ हुआ? श्रीलंका के अंदर हुआ, कोलंबो के अंदर। कोलंबो जो कि कहाँ पड़ता है? श्रीलंका के अंदर हुआ। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगला देखिए, कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ है? आपको ध्यान है उड़ीसा के अंदर। कहाँ है? उड़ीसा के अंदर। कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ है? उड़ीसा के अंदर है। अगला, तीर्थम को और किस नाम से जाना जाता है? तो तीर्थम को और सोरे के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? सोरे, ये सोरे के नाम से जाना जाता है तीर्थम को। पेक का पूरा नाम बताइए स्टूडेंट्स, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। जो भी सही जवाब बताएगा उसका नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर नाम लिया जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, चौमुखा मंदिर किसको समर्पित है? चौमुखा मंदिर है वो जैनों को समर्पित है, जैन धर्म के लोगों के लिए समर्पित है। बारडोली के मंदिरों में सबसे प्रमुख मंदिर किसका है? शिव का है। वैसे तीन चार मंदिर है, महिषासुर मर्दानी का भी मंदिर है, लेकिन शिव का सबसे है। तो इस तरह से यानी कि स्टूडेंट्स ये ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे आपके सामने। शीर्ष कहीन हेड मूर्तिकला मूर्ति शिल्प क्या है, इसका जवाब आपको देना है। तो स्टूडेंट्स ये खंड बी आपके सामने प्रश्न है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही शानदार प्रश्न है। उसके बाद खंड सी के प्रश्न सोलह, सत्रह और अठारह, उन्नीस, बीस, ये खंड सी तक यानी कि आगे देखिए इक्कीस सी में है। खंड द देखिए निबंधात्मक प्रश्न आगे बाईस और तेईस प्रश्न। तो स्टूडेंट्स इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you very much.